Hello guys, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास 7th का चैप्टर नंबर फर्स्ट integers, जिसकी एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 है हमारे पास, verify a minus minus b is equals to a plus b for the following values of a and b. अब यहाँ पर आपको क्वेश्चन में चार पार्ट दिए हुए हैं। ए फर्स्ट पार्ट है a is equals to 21 and b is equals to 18 आपको पुट करना है। इस टाइप से आपको चार पार्ट्स दिए हुए हैं। इन चारों पार्ट्स की आपको क्या निकालने हैं, आंसर्स निकालने हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर देखिए कि करना क्या है। सबसे पहले तो आपको जैसे कि ये पार्ट्स दिए हुए हैं, अब यहाँ पर जैसे फर्स्ट पार्ट में ए की वैल्यू 21 एंड बी की वैल्यू 18 यहाँ पर दिया हुआ है आपको। तो यहाँ पर जो इक्वेशंस आपको दी हुई है, देखिए यहाँ पर वेरीफाई करना है a minus minus b is equal to a plus b. ये जो इक्वेशंस दी हुई है इसमें आपको जो वैल्यूज़ आपको दी हुई है, ए की वैल्यू 21 एंड बी की वैल्यू 18 जो फर्स्ट पार्ट है, तो आपको इस इक्वेशंस के अंदर इन वैल्यूज़ को रखना है। जहाँ पर ए है वहाँ पर 21 को रखेंगे, जहाँ पर बी है वहाँ पर 18 को रखेंगे। क्लियर है? और हमारे को ये प्रूफ करके दिखाना है कि मतलब वेरीफाई हमारे को ये करना है कि भाई एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल है क्या। क्लियर है बात? यहाँ पर वेरीफाई बोल रहा है ना, तो वेरीफाई करके बताना है कि एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल है क्या। क्लियर है बात? समझ में आ गई बात? तो ये इक्वेशंस हैं, इसको आप अभी जैसे आप सिक्स क्लास में आओ तो आपके लिए नया एक कॉन्सेप्ट आ रहा है ये इक्वेशंस वाला। ठीक है, तो ये इक्वेशंस होती है, इसे इक्वेशंस कहते हैं। एक होती है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस। एक्सप्रेशंस में इक्वल ऑपरेटर नहीं होता है, इक्वेशंस में इक्वल ऑपरेटर होता है। ठीक है, तो ये इक्वेट जो इक्वल ऑपरेटर दिख रहा है इससे हमारी क्या बन रही है, इक्वेशंस बन रही है। और इक्वेशंस हमारे इक्वेशंस जो होती है वो हमेशा किसकी जैसे होती है, तराजू की जैसे। ठीक है, तराजू जैसे यहाँ पर भी 5 किलो, यहाँ पर भी 5 किलो, समझ रहे हो? जब भी वो इक्वल होगा, नहीं तो तराजू क्या होगा, एक तरफ ज़्यादा हो जाएगा, एक तरफ कम हो जाएगा। क्लियर है बात? तो अगर आपको तोलना है तो भैया इक्वल तोलना पड़ेगा, कुल मिलाकर बात है। तो इक्वेशंस मींस एल एच एस और आर एच एस इक्वल होता है, वही इक्वेशंस होती है। ठीक है, क्लियर है बात? तो इक्वेशंस का जब आंसर आएगा तो वो हमेशा एल एच एस और आर एच एस क्या होता है, इक्वल ही आता है। ठीक है, कोई सी भी आप कंडीशन ले लो, एल एच एस जो एल एच एस होगा और आर एच एस होगा वो इक्वल आएगा हमेशा। क्लियर है? वही इक्वेशंस होगी। तो हमारे को ये करके दिखाना है, दिखाना है हमारे को भाई, प्रूफ करना है। तो देखिए यहाँ पर करना कैसे है, सबसे पहले तो करना आना चाहिए आपको। तो देखिए यहाँ पर इक्वेशंस क्या दी हुई है, ये तो फर्स्ट पार्ट के लिए मैं सॉल्व करता हूँ। ये हमने फर्स्ट पार्ट लिखा और फर्स्ट पार्ट में जो ये दिया हुआ है तो मैं पहले तो इक्वेशंस लिख लेता हूँ। इक्वेशंस आपको दी हुई है a minus minus b is equals to a plus b. ठीक है, और मैं इसके सामने ये लिख लेता हूँ इक्वेशन नंबर फर्स्ट।
यही लिखी हुई है। तो हम लिख लेते हैं कि भाई यहाँ पर ए की वैल्यू क्या दी हुई है, 21 दी हुई है, तो यहाँ लिख लेता हूँ मैं putting value of A is equal to 21 and B is equal to 18 in equation first. ठीक है, इक्वेशन फर्स्ट थी। अब यहाँ पर हम पुट कर लेते हैं वैल्यू को, तो देखिए यहाँ पर पुट करेंगे तो ए की जगह जहाँ पर ए है वहाँ पर 21 पुट करना है, तो इक्वेशन ये थी ना, तो देखो यहाँ पर क्या है, ए है तो 21 पुट करो, ये 21 पुट कर दिया, फिर माइनस साइन लगा हुआ है तो माइनस, फिर देखिए ब्रैकेट लगा हुआ है, मैंने ब्रैकेट लगा दिया, फिर माइनस है माइनस, अब बी है, बी की वैल्यू बताओ कितनी है भाई, 18 है, तो मैंने 18, बस कुछ भी नहीं करना है, जहां ए है तो एक 21 लिख दो, जहां बी है वहां 18 लिख दो, फिर इक्वल ऑपरेटर है तो इक्वल लिख दिया, फिर ए देखो ए, ए की वैल्यू 21 है, 21 प्लस लगा हुआ है प्लस, बी है, बी की वैल्यू 18 है, 18, इस टाइप से करना है आपको इक्वेशन को सॉल्व। ठीक है, अब देखिए 21 लिख दिया मैंने, अब यहाँ पर सॉल्व करना आना चाहिए, मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में भी बताया है कि भाई क्या होता है, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, पता है ना, डिफरेंट दो डिफरेंट साइन आते हैं ना तो जो आंसर आता है वो माइनस आता है, दो डिफरेंट साइन आते जब और इक्वल साइन आते हैं, सेम साइन आते हैं, तो जो आंसर आएगा वो हमेशा प्लस आएगा। यहाँ पर देखो माइनस माइनस दोनों सेम साइन है ना, तो इनकी जगह कौन सा साइन लिखेंगे हम, प्लस लिखेंगे। क्लियर है, क्योंकि दो साइन की जगह हमारे को एक साइन करना होता है, तो यहाँ पर हमने प्लस लिख दिया। अब 21 प्लस यहाँ पर 18, क्लियर है, जहां पर भी दो साइन आते हैं वहां पर क्या हो जाता है, हमारा एक साइन हो जाता है, और एक साइन निकालने का तरीका क्या है भाई, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस। तो मतलब शॉर्ट ट्रिक मैंने आपको बता रखी है, दो अगर सेम साइन है तो भाई प्लस आएगा, दो अगर डिफरेंट साइन है, यहाँ पर अगर माइनस एक जगह प्लस होता तो माइनस आता है यहाँ पर। ठीक है, इज इक्वल्स टू यहाँ पर क्या है भाई, 21 प्लस 18। अब बताओ 21 प्लस 18 एंड 21 प्लस 18 इक्वल है या नहीं है। कैलकुलेट करना चाहो तो कैलकुलेट भी कर सकते हो, 8 प्लस 1 9, वैसे तो दिख ही रहा है लेकिन फिर भी कर लो, 8 प्लस 1 9 एंड 2 प्लस 1 3, और यहाँ पर भी 39 ही आएगा, कर लो। तो एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल हुआ या नहीं हुआ, ठीक है, तो एल एच एस जब आर एच एस के इक्वल हो गया, हेंस इट इज वेरीफाइड. ठीक है, तो आप लिख सकते हो ये हो गया भैया हमारा वेरीफाइड। क्लियर है, तो इस टाइप से आप इन क्वेश्चंस को करना है। समझ गए बात को। चलिए अब हम आते हैं सेकंड पार्ट की ओर। तो देखिए यहाँ पर सेकंड पार्ट लिख लेते हैं हम। तो सेकंड पार्ट में अब हम डायरेक्टली करेंगे, ठीक है, पुटिंग। अब देखो सेकंड पार्ट में क्या है, ए और बी की वैल्यू ये है, तो हम लिखते हैं putting हालांकि आपको ये भी लिखना है ए माइनस माइनस, लेकिन मैंने एक बार इक्वेशन लिख दी, अब नहीं लिखूंगा बार बार। तो putting value of A is equal to 118, अब सेकंड वाले के लिए कर रहे हैं ना, तो 118 and B is equal to 125 in equation, ये कौन सी इक्वेशन है, ये वाली इक्वेशन, इस इक्वेशन को मैंने नाम दिया है फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। अब यहाँ पर पुट कर लेते हैं, देखो ए जहाँ पर है वहाँ पर 118 रखना है, तो 118, फिर क्या है माइनस है, माइनस रखा, फिर ब्रैकेट था, फिर माइनस रखा, बी क्या है, बी हमारी 125 है तो 125 लिख दिया, फिर ब्रैकेट क्लोज, फिर इक्वल लिखा लगा हुआ है तो इक्वल लगा दिया, ए लिखा हुआ है, ए 118 है, फिर प्लस साइन है, प्लस साइन लिखा, फिर बी की वैल्यू कितनी है भाई, बी की वैल्यू 125 है, बस। अब 118 है तो 118, अब आपको पता है दो साइन एक साथ आएंगे तो उसकी जगह एक साइन होगा, और दोनों साइन क्या है, सेम साइन है, तो क्या होगा, प्लस होगा। 125, 118 प्लस 125। अब इसे सम करना है तो कर लो, नहीं करना है तो भी आपको पता है ये एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल है, क्योंकि यहाँ पर 118, यहाँ पर भी 118, यहाँ पर 125, यहाँ पर भी 125, और दोनों का सम क्या आएगा, सेम ही आएगा। तो एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल, हैंस वेरीफाइड हो गया। यहाँ पर लिख दो, ये कर लिया हमने वेरीफाइड, ठीक है। अब पार्ट थर्ड भी हम कर लेते हैं। तो पार्ट थर्ड कैसे करेंगे भाई, तो पार्ट थर्ड के लिए पुटिंग, फिर से वही प्रोसेस लगाएंगे, putting value of A is equal to, अब देखो ए क्या है 75 है तो हमने लिखा 75, बी क्या है आपका 84 है, ये लीजिए। इन इक्वेशन, फिर से फर्स्ट ये वाली इक्वेशन है, ठीक है, इक्वेशन एक ही है तो उसमें ही पुट करना है आपको। अब यहाँ पर देखो क्या करना है, ए की वैल्यू पुट करनी है, तो ए जहाँ पर है वहाँ पर क्या पुट करना है, 75 करना है, ठीक है। फिर माइनस लगा हुआ है, माइनस, फिर ब्रैकेट, फिर माइनस, फिर बी लिखा हुआ है, बी की जगह 84 लिखना है, इज इक्वल्स टू यहाँ पर ए 75 है, प्लस लगा हुआ है, प्लस लगा दिया, बी क्या है 84 है तो 84 लिख दिया। अब देखिए यहाँ पर 75 और माइनस माइनस आपको पता है प्लस हो जाएगा, 84 75 प्लस 84, देन एल एच एस जो होगा वो आर एच एस के इक्वल होगा, दिख रहा है। देन ये क्या हो गया हमारा वेरीफाइड, क्लियर है। अब देखिए फोर्थ वाला पार्ट भी कर लेते हैं इसी टाइप से। तो यहाँ पर फोर्थ वाले पार्ट में क्या करेंगे अपन, putting value of A, A की वैल्यू क्या पुट करेंगे भाई 28, एंड बी की वैल्यू क्या पुट करेंगे 11 इन इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। अब बताओ क्या रखेंगे यहाँ पर, ए की जगह 28 रखेंगे तो हमने रख दिया 28, फिर क्या है माइनस है, माइनस, फिर माइनस, फिर बी है, बी की वैल्यू 11 है, is equals to A 28, B क्या है प्लस है बीच में, फिर बी है, बी है 11। अब 28 माइनस माइनस प्लस, यहाँ पर भी 28 प्लस 11, ठीक है, तो यहाँ दिख रहा है हमें एल एच एस जो है वो आर एच एस के इक्वल है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं ये भी क्या हो गया हमारा वेरीफाइड। क्लियर है? तो इस टाइप से ये प्रॉपर सोल्यूशन है, इस टाइप से आपको एग्जाम में करके आना है, पूरी लैंग्वेज लिखनी है जितना भी मैंने लिखा है, इस टाइप से आप करोगे कहीं भी मार्क्स नहीं कटेंगे। बस इस क्वेश्चन में यही था कि भाई आपको दिखाना था, शो करके दिखाना था क्या ये एल एच एस और आर एच एस के इक्वल है, और होगा, जाहिर सी बात है। अगर इक्वेशन है, कोई सी भी इक्वेशन ले लो, वर्ल्ड की कोई सी भी इक्वेशन ले लो, अगर उसको मैं इक्वेशन बोल रहा हूँ, बीच में इक्वल ऑपरेटर लगा रहा हूँ और वो इक्वेशन है, तो वहाँ पर कोई सी भी वैल्यूज़ रख लो आप, कोई सी भी। अभी देखो यहाँ पर ये 21 18 था, आप अपने हिसाब से रखो, ए के ए में 2 रखो और बी में 3 रखो तो भी इक्वल आएगा। कोई भी वैल्यू रख लो अपने हिसाब से इक्वल, क्योंकि इक्वेशन है ना, इक्वेशन हमेशा क्या होगी, इक्वल होगी। एल एच एस और आर एच एस हमेशा इक्वल होगा। ठीक है, तो बस आपको इसमें शो करके दिखाना था जो आपने दिखा दिया। क्लियर है बात? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.